तो चलिए आज नया चैप्टर चालू करते हैं जिसका नाम है Recurring Deposit। ठीक है, ये एक तरीके का Recurring Deposit एक तरीके का अकाउंट होता है जो हम खुलवाते हैं। ये नॉर्मल अकाउंट से कुछ अलग होता है। तो इस पूरे वीडियो में हम बात करेंगे Recurring Deposit Account की, उसमें कैसे इंटरेस्ट निकाला जाता है, उसमें कैसे रेट ऑफ परसेंटेज निकाला जाता है, उसमें कैसे टाइम इंटरवल कैलकुलेट किया जाता है, मैच्योरिटी वैल्यू क्या होगी। तो इस पूरे वीडियो में हम जितना भी बात करेंगे उससे आपको अपनी किताब में दिए गए सारे क्वेश्चंस बनने लगेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो अगला चैप्टर है उसका नाम है Recurring Deposit। तो सबसे पहले मैं Recurring Deposit के बारे में कुछ बात करता हूं। सबसे पहले जो हम नॉर्मल अकाउंट खुलवाते हैं हमारे बैंक में, वो एक तरीके का उसे कहते हैं सेविंग अकाउंट या कहते हैं करंट अकाउंट। उसमें क्या होता है कि हम कितना भी पैसा हर महीने डाल सकते हैं, कितना भी पैसा हर महीने निकाल सकते हैं। बहुत क्लियर भाषा में मैंने आपको बता दिया। जो सेविंग अकाउंट होता है या जो करंट अकाउंट होता है जो हम बैंक में बनवाते हैं, उसमें हम कोई भी कितना भी पैसा निकाल सकते हैं या डाल सकते हैं हर महीने। कोई लिमिट नहीं होती कितना पैसा आपको डालना है कितना निकालना है, इस पर कोई भी लिमिट नहीं होती है। अच्छा, एक लिमिट होती है कि इतना पैसा आप निकाल सकते हो, वो तो अलग बात है। लेकिन Recurring Deposit Account इन सभी से अलग इसीलिए है क्योंकि यहाँ पर एक फिक्स टेन्योर होता है अकाउंट का। मतलब जैसे अगर आपने आरडी कराई है मान लो पाँच साल की, क्या कराई है, आरडी कराई है आपने पाँच साल की, तो उसमें आप पहले से ही फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट हमेशा हर महीने सबमिट करते हो। नहीं आया समझ में? जैसे मान लो मेरे पास कुछ पैसे हैं, ठीक है, अब अगर मेरे पास सेविंग अकाउंट होगा, अगर मेरे पास नॉर्मल बैंक में सेविंग अकाउंट होगा, तो मैं हमेशा जाके अपनी मर्जी से मान लो मैंने हज़ार रुपये डाल दिए, कभी मान लो मैंने कभी मान लो मैंने दो हज़ार रुपये डाल दिए, तो ये मेरी मर्जी चलती कि मैं महीने में कितना पैसा डालता हूँ। मान लो मैंने फिर पंद्रह सौ रुपये निकाल दिए, तो ये मेरी मर्जी चलती मैं कितना निकालूँ कितना डालूँ। लेकिन आरडी एक अलग तरीके का अकाउंट होता है। इसमें सबसे पहले आपको स्पेसिफाई करना पड़ता है कि कितने साल के लिए आप आरडी बनवा रहे हो। जैसे मैंने बोला चलो मेरे को पाँच साल के लिए आरडी बनवानी है, कितने सालों के लिए, फाइव इयर्स के लिए, फाइव इयर्स के लिए मतलब सिक्सटी मंथ के लिए, ऐसे ही होगा ना, एक साल में बारह महीने। तो पाँच साल के लिए मुझे आरडी बनवानी है, साठ महीनों के लिए आरडी बनवानी है। अच्छा सर, तो पाँच साल के लिए पैसा हमें हर महीने डालना पड़ता है और हर महीने हमें फिक्स्ड अमाउंट डालना पड़ता है, जिसे कहते हैं हम प्रिंसिपल अमाउंट, जिसे कहते हैं हम प्रिंसिपल अमाउंट। जैसे मैंने डिसाइड किया कि मैं हर महीने वन थाउजेंड रुपीज़ डालूंगा, तो मैं हर महीने से वन थाउजेंड ही डाल सकता हूं, उससे ज़्यादा नहीं डाल सकता हूं। हर महीने वन थाउजेंड वन थाउजेंड डालूंगा और पैसे नहीं निकाल सकता हूं। उस पाँच सालों तक मैं पैसे नहीं निकाल सकता हूं। पाँच साल के बाद इकट्ठा होकर हमें पैसा मिलेगा, जिसे कहा जाता है मैच्योरिटी वैल्यू, हाँ, अगर आप बोलो सर आरडी तोड़वा दूं, ये कर दूं, वो कर दूं, तो वो अलग चीज़ है, अपन उसमें नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसमें कुछ ऐसा मत निकालना सर हमारे यहाँ एक आरडी बनवाई थी उसने तो तोड़वा दी थी, ऐसा इनमें मत पढ़ो। अपन जो नॉर्मल डेफिनेशन होती है ना आरडी की, उसमें चल रहे हैं, अपने क्वेश्चन बनना चाहिए, ठीक है। अपन को मैथ्स के क्वेश्चन बनना चाहिए, उस पर अपन को पीएचडी नहीं करनी, क्यों अपन को जाके किसी आरडी थोड़ी खुलवानी। तो यार आरडी का मतलब होता है कि आप एक फिक्स्ड टेन्योर के लिए कोई एक Recurring Deposit Account खुलवाते हो। जैसे मैंने डिसाइड किया कि भैया मैं पाँच साल के लिए अकाउंट खुलवाऊंगा, तो इस पाँच साल के लिए का मतलब होता है कि जो आरडी आपने पाँच साल के लिए कराई है, आप पाँच सालों तक हर महीने कुछ ना कुछ पैसा डलवाओगे, वो पहले से फिक्स्ड होगा। जैसे मैंने फिक्स कर लिया कि भाई मैं हज़ार हज़ार रुपये डालूंगा, तो मैं अगले पाँच साल तक हज़ार हज़ार रुपये डालता जाऊंगा, और मुझे पाँच साल के बाद, मुझे पाँच साल के बाद ही पैसे निकालने की अनुमति होगी, परमिशन होगी। और जब मैं पाँच साल के बाद जब मैं पैसे निकालूंगा तो जितने मैंने डाले थे, जितने मैंने उसमें इन्वेस्ट किए थे अकाउंट में, उतने तो मिलने ही मिलने हैं, उतना प्रिंसिपल तो मुझे मिलना ही मिलना है, प्लस मुझे मिलेगा इंटरेस्ट। तो दोनों को मिला के बनेगी मैच्योरिटी वैल्यू। क्या बनेगी? Maturity value. अब बात आती है सर सेविंग अकाउंट में क्यों नहीं डाला, इसमें भी तो इंटरेस्ट मिलता है। कहा जाता है कि आरडी में इंटरेस्ट ज़्यादा मिलता है। जैसे सेविंग अकाउंट में नॉर्मली आपको दो से तीन परसेंट इंटरेस्ट मिलता है आज की डेट में, आरडी में हमें ज़्यादा इंटरेस्ट मिलता है। मान लो हो सकता है छः परसेंट मिले, हो सकता है हमारे पैसों का सात परसेंट मिले, क्योंकि हमारा पैसा फिक्स हो जाता है ना पाँच साल तक, हम निकाल नहीं सकते। अगर हम ज़बरदस्ती निकालेंगे तो शायद इंटरेस्ट कम मिलती है, लेकिन अगर हम जितना टेन्योर हमने पहले से बोला है उतने टेन्योर तक अगर हम पैसा नहीं निकालें तो हमें इंटरेस्ट सेविंग अकाउंट के कंपेरिजन में ज़्यादा मिलती है। तो आरडी के बारे में क्लियर हो गया होगा। ये भी एक तरीके का अकाउंट है, लेकिन पैसा हमारा लॉक हो जाता है, हर महीने एक डेफिनेट अमाउंट हमें पे करना होता है। जब पाँच साल पूरा हो जाए या जो भी टेन्योर आपने सोचा है, तीन महीने से लेकर दस साल तक की आरडी बनती है, तो जो भी टेन्योर आपने सोचा है उसके बाद आपको मिलता है आपका पैसा, प्लस उस पर मिलता है इंटरेस्ट, जिसे हिंदी भाषा में कहते हैं ब्याज, और दोनों को मिलाओ तो मिलती है, बनती है मैच्योरिटी वैल्यू, उसे कहते हैं मैच्योरिटी वैल्यू। ये पैसा मैंने दिया है, ये मुझे बैंक दे रहा है, और जो टोटल पैसा मिलेगा उसे कहते हैं मैच्योरिटी वैल्यू। तो हम इस चैप्टर में तीन चीजें निकालेंगे। पहली चीज मैच्योरिटी वैल्यू, दूसरी चीज कि भैया रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा। अगर क्वेश्चन में रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं दिया तो हमें निकालना पड़ेगा, तो मतलब मैच्योरिटी वैल्यू कहीं ना कहीं दी होगी शायद। और या तो हमें टाइम इंटरवल पूछेगा कि कितने महीनों के लिए आपने सबमिट किया। तो तीन तरीके के क्वेश्चन होते हैं। पहला कि भैया मैच्योरिटी वैल्यू निकालो, रेट और टाइम दिया होगा कि इतने टाइम तक आपने सबमिट किया है और आपको इंटरेस्ट मिल रहा है छः परसेंट पर।
और दूसरा बनता है रेट निकालने का क्वेश्चन, और तीसरा बनता है टाइम निकालने का क्वेश्चन। तो आते हैं, समझते हैं, इसका फॉर्मूला अपन लगाने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले मैं तो बात करते हैं क्या क्या फॉर्मूले हमें पढ़ने हैं। सबसे पहले इंटरेस्ट, ब्याज निकालने का फॉर्मूला, कि भैया मैंने पाँच छः साल तक तो पैसा दिया ना अपना, अब उस पैसे पर मेरे को कितना इंटरेस्ट मिलने वाला है वो कैसे निकालना है ये मैं आपको बताता हूँ। तो इसका फॉर्मूला होता है P into N into N plus one upon two into twelve into R upon hundred. जहां पर सभी लोग जानते ही होंगे, छोटी क्लास से ही पढ़ते आ रहे हो कि P का मतलब प्रिंसिपल होता है कि कितना पैसा आप हर महीने बैंक में डाल रहे हो। आरडी में हम हर महीने फिक्स्ड अमाउंट डालते हैं ना बैंक में, उसी को कहेंगे हम प्रिंसिपल। एन का मतलब होता है नंबर ऑफ मंथ, हाँ ईयर नहीं मंथ। एन का मतलब होता है नंबर ऑफ मंथ, कितने महीनों तक आपने पैसा डाला है। जैसे आपने आरडी कराई फाइव इयर्स की, तो five years means twelve into five sixty months, तो एन की जगह हम सिक्सटी रखेंगे। और आर का मतलब होता है रेट ऑफ इंटरेस्ट, हमको कितना परसेंटेज मिल रहा है अपने पैसे पे, हमें कितना परसेंटेज मिल रहा है, तो वो होगा रेट ऑफ इंटरेस्ट। जैसे five percent, six percent, seven percent ऐसे दिया होगा, ठीक है। तो ये हुआ इंटरेस्ट निकालने का फॉर्मूला, ठीक। अब अमाउंट, अमाउंट, अमाउंट मतलब मैंने कितना पैसा पांच साल तक डाल दिया। जैसे मैंने फाइव इयर्स की आरडी कराई, कितने इयर्स की आरडी कराई, फाइव इयर्स की आरडी कराई, ठीक है। तो यहां पर पी का मतलब क्या है, जो मैं हर महीने पैसा डाल रहा हूं। यहाँ पी का मतलब क्या है, जो मैं हर महीना पैसा डाल रहा हूं। एन का मतलब मैं कितने महीने तक डाल रहा हूं, और आर का मतलब मुझे कितना इंटरेस्ट मिलने वाला है। और यहाँ अमाउंट का मतलब है कि आप पांच सालों तक कितना पैसा डाल दोगे। तो भैया हर महीने आप कितना पैसा डाल रहे हो, पी, हर महीने आप पी पैसा डाल रहे हो, और कितने महीने तक डाल रहे हो, एन। तो अमाउंट निकलेगा पी इंटू एन, ठीक है। अमाउंट कैसे निकालेंगे आप, पी इंटू एन के फॉर्मूले से। ये अमाउंट क्या है, ये मैच्योरिटी नहीं है, ये मैच्योरिटी वैल्यू नहीं है, याद रखिएगा, ये मैच्योरिटी वैल्यू नहीं है, ये अमाउंट है। अमाउंट मतलब कितना पैसा आपने पांच साल तक डाला। अब बात आएगी मैच्योरिटी वैल्यू की, ठीक है। तो मैच्योरिटी वैल्यू का फॉर्मूला हो जाएगा कितना पैसा आपने डाला है, मतलब P into N plus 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 कितना आपको इंटरेस्ट मिलेगा। इंटरेस्ट कैसे मिलेगा, इस फॉर्मूले से मिलेगा। तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, P into N N plus one upon two into twelve into R upon hundred. तो भाई मैच्योरिटी वैल्यू निकालनी होगी कि पाँच साल के बाद हमें कितना पैसा मिलने वाला है, तो हम इस फॉर्मूले से लगाएंगे। सर ये क्या है, ये तो मैंने सबमिट किया ना पाँच सालों तक, पाँच साल तक कितना पैसा मैंने सबमिट किया ये वो है। और ये है कि पाँच साल के बाद मेरे को कितना पैसा मिलेगा इंटरेस्ट जोड़ के। भाई कुछ तो फायदा होना चाहिए, तब तो मैं किसी को अपना पैसा दूं। तो वहां से अपन निकालेंगे। तो जल्दी से फॉर्मूला लिखिए, याद करिए, आते हैं क्वेश्चन में, और क्वेश्चन में हर टाइप के आपको करा दूंगा, आपको दिक्कत नहीं जाने वाली। तो जल्दी से फॉर्मूला याद कर लो।
चलिए तो क्वेश्चन की बात करते हैं अब, ठीक है। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना। लिखा है भाई साहब, Manish opens recurring deposit account, Manish ने आरडी खोली विद द बैंक ऑफ, कौन सी बैंक, राजस्थान। अच्छा, deposited rupees six hundred per month, ये पी दिया है। Deposit rupees six hundred per month, ये पी दिया है हमें, ठीक है। ये हमें क्या दिया है, पी दिया है। आगे देखो क्या लिखा है, फॉर ट्वेंटी मंथ्स, ये हमें एन दिया है। क्लियर है भाई, हर महीना उसने सिक्स हंड्रेड डाला, ये पी हो जाएगा। बीस महीने के लिए डाल रहा है तो एन हो जाएगा twenty. Calculate the maturity value of this account if the bank pays the rate of interest. Rate कितना भैया, आर टेन परसेंट. तो हमें मैच्योरिटी वैल्यू निकालनी। मैच्योरिटी वैल्यू का फॉर्मूला यहाँ बताया था ना मैंने आपको, तो ये डायरेक्ट अपन फॉर्मूला लगा देंगे, ठीक है, मैच्योरिटी वैल्यू का। तो डायरेक्ट फॉर्मूला लगाते हैं मैच्योरिटी वैल्यू का। तो मैच्योरिटी वैल्यू का फॉर्मूला होता है P into N plus P into N into N plus one upon two into twelve into R by hundred. चाहो तो पी वी कॉमन निकाल लेना, ये आपकी मर्जी है, मैं इन सब में नहीं पढ़ूंगा, डायरेक्ट सॉल्व करते हैं अपन। मैच्योरिटी वैल्यू पी बोले तो सिक्स हंड्रेड इंटू एन, एन कितना है ट्वेंटी प्लस पी है सिक्स हंड्रेड इंटू एन है twenty into N plus one. अगर एन ट्वेंटी है तो N plus one twenty one होगा कि नहीं होगा, तो एन अगर ट्वेंटी है तो एन प्लस वन ट्वेंटी वन होगा upon two into twelve into R, R मतलब टेन अपॉन हंड्रेड। ठीक है, चलिए सॉल्व करते हैं आगे। ये दो जीरो से ये वाले दो जीरो मैंने काट दिए, ठीक है, अच्छा सर ठीक है बढ़िया। इसके बाद इसके बाद इसके बाद ये टेन और टू मैंने काट दिया, टू की टेबल में टू आता है वन टाइम्स और टेन आता है फाइव टाइम्स। इसके बाद मैंने ट्वेल्व को टू से काटा, सिक्स आया, इसको काटा मैंने, अरे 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 सर फोर से काट दो डायरेक्ट, इसे आया थ्री और ये आया फाइव। अरे सर थ्री की टेबल में ट्वेंटी वन आता है सेवन टाइम्स, ठीक है। तो जो बचा है उसको थोड़ा सा मैं लिख लेता हूँ, जो बचा है उसे लिख लेता हूँ। तो हमारे पास बचा है मैच्योरिटी वैल्यू इक्वल टू, ये बताओ सिक्स इंटू टू कितना हो जाएगा, ट्वेल्व, सिक्स इंटू टू ट्वेल्व हो जाएगा, कितने जीरो, तीन जीरो, प्लस यहाँ क्या बचा है सिक्स फाइव सेवन फाइव, नीचे तो सब स्वाहा हो गया। तो ये देखो सिक्स इंटू फाइव, ये देखो ये सिक्स बचा है, ये फाइव बचा है, ये सेवन बचा है, ये फाइव बचा है, ठीक है।
तो देखो six into five thirty, thirty into seven two hundred ten, two hundred ten into five one zero five zero, one zero five zero. Plus कर लेता हूं, zero plus zero is zero, five plus zero is five, zero plus zero is zero, one into two is three, one. भैया इतने रुपए मिलेंगे उसको, इतने रुपए मिलेंगे, ठीक है। 20 महीने बाद अगर उसने 10-10% पे अपने छः छः सौ रुपये डाले हैं तो उसने कितने डाले थे, पी इंटू एन डाले थे ना, ये अमाउंट था ना पी इंटू एन, तो पी इंटू एन कितना आ रहा था 12,000, तो उसने 12,000 रुपीज़ डाले हैं अकाउंट में, लेकिन उसे 20 महीने के बाद कितना मिला 13,050 रुपीज़। पॉज करिए। चलिए अगला क्वेश्चन भी बिल्कुल उसी की तरह है, बिल्कुल उसी की तरह है, कोई डिफरेंस नहीं। लिखा है Mrs Matthew opened a recurring deposit account in a certain bank and deposited rupees 640 per month. जो हर महीने हम पैसा देते हैं वो पी की वैल्यू होती, तो यहां पर पी हो जाएगा 640 रुपीज। आगे for four one by two years, four one by two years, अपने को जो एन लिखना होता है ना वो मंथ में लिखना होता है, तो हमें दिया है four one by two years, मतलब साढ़े चार साल। आ, तो चार साल में, चार साल को अगर मैं मंथ में बदलूं तो 48 मंथ हुए कि नहीं हुए? चार साल को अगर मैं मंथ में बदलूं तो 48 मंथ हुए, और आधा साल और तो छः महीने और, ऐसे ही होता ना यार। One month sorry one year में ट्वेल्व मंथ्स होते हैं, तो फोर ईयर में 48 मंथ और आधा साल मतलब छः। तो बहुत बेसिक बेसिक चीज़ आपको बताता जा रहा हूँ ताकि हर इंसान को समझ में आए, चाहे वो होशियार बच्चा बैठा हो चाहे कमज़ोर बच्चा बैठा हो, उसको हर चीज़ क्लियर समझ में आए कि भाई साहब 54 मंथ क्यों लिखा सर ने। Find the maturity value, same चीज़ निकालनी है। If the bank pays the interest at the rate of 12% per year, तो भैया आर दिया है 12%, हमें मैच्योरिटी वैल्यू निकालनी है। तो चलिए मैच्योरिटी वैल्यू का फॉर्मूला लगा लेते हैं। अब तो सभी लोग कर ही लेंगे, तो जल्दी से करते जाइए, सिर्फ ऐसे देखते मत रहिएगा, कोई मूवी नहीं चल रही, आपको भी साथ में करना। जब आप साथ में करेंगे आपका भी आंसर आएगा, आपको लगेगा अरे यार मैथ कितनी अच्छी होती है यार, वरना हम सोचेंगे मैथ तो बहुत कठिन है। नहीं है भाई साहब, सही गाइडेंस प्लस हमारी मेहनत मैथ को आसान बनाती है। हम सिर्फ मेहनत करें, सही गाइडेंस नहीं मिले तो मैथ बहुत कठिन है, या सही गाइडेंस मिल रही है और आप मेहनत नहीं कर रहे हो तब भी मैथ कठिन है। ताली दो हाथ से बजती है, दोनों चीज़ें अगर अपन कर देंगे मैथ बहुत आसान है यार। पी इंटू एन और P into N into N plus one upon two into twelve into R by hundred. चलिए वैल्यू पुट करते हैं। मैच्योरिटी वैल्यू पी बोले तो six forty into N, N कितना है यहाँ पर 54 plus P into six forty into N की जगह 54 फिर fifty four plus one fifty five upon two into twelve into R मतलब ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड। ठीक है, चलो अब कुछ कैंसिल करते चलते हैं, जो जो कैंसिल हो रहा है। सबसे पहले तो सर ये वाला जीरो और ये वाला जीरो काट दो, काट दिया। उसके बाद सर एक काम करो आप, आ, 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 टेन को काट दो आप फाइव से, तो ये बचा टू और ये बचा इलेवन। अच्छा, फिर सब आप टू को ट्वेल्व से काट दो तो ये आया सिक्स। अच्छा, फिर सिक्स की टेबल में, सिक्स की टेबल में ट्वेल्व आता है टू टाइम्स। अच्छा, फिर फिफ्टी फोर ये आया ऊपर ट्वेंटी सेवन, फिर ये वाला टू सिक्सटी फोर तो ये आया थर्टी टू। ठीक है, तो क्या बचा हुआ है मैं लिख लेता हूँ, मैं लिख लेता हूँ, ठीक है, घबराना नहीं है। Maturity value six forty into fifty four plus, यहाँ पर क्या बचा हुआ है ढंग से देखो, एक तो थर्टी टू बचा है, ट्वेंटी सेवन बचा है, इलेवन बचा है और, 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 और कुछ नहीं है सर, बाकी तो कुछ नहीं है। चलो ठीक है, तो थर्टी टू, ट्वेंटी सेवन और इलेवन। ठीक है, चलो सॉल्व करते हैं। सिक्सटी फोर इंटू फिफ्टी फोर करते हैं। Sixty four into fifty four, sixty four into fifty four, four is four, sixteen, one, four into six is twenty four, twenty five, five into four is twenty, two carry, five into six is thirty, thirty two, ये आ जाएगा six five four three, three four five six. तो ये आ गया maturity value three four five six zero. Zero कैसे सर, थ्री फोर फाइव सिक्स आया था? अरे भाई साहब एक जीरो मैंने कहाँ लिया था, sixty four into fifty four ना किया था। अच्छा, ट्वेंटी सेवन इंटू इलेवन तो डायरेक्ट बता सकते हैं, twenty seven into ten two seventy होता है, एक और ट्वेंटी सेवन जोड़ दो टू सेवेंटी में, तो टू सेवेंटी ट्वेंटी सेवन जोड़ देंगे सर टू नाइन्टी सेवन हो जाएगा। टू नाइन्टी सेवन में थर्टी टू इंटू करते हैं, टू नाइन्टी सेवन में थर्टी टू इंटू कर लेते हैं, टू नाइन्टी सेवन में थर्टी टू, तो two ninety seven into thirty two, ठीक है, two ninety seven into thirty two, तो टू इंटू सेवन कितना होता है फोर्टीन, टू इंटू नाइन कितना होता है एटीन, और नाइनटीन हो गया, ऊपर एक कैरी बैठा है, two into two four five, three into seven twenty one, three into nine twenty seven, twenty seven और two twenty nine, three into two six और eight, four zero fifteen one, nine five zero four, nine five zero four. चलिए इनको प्लस करते हैं अब, ठीक है, इनको प्लस कर लेते हैं। तो four plus zero, last last digit को प्लस किया तो फोर आया, जीरो प्लस सिक्स सिक्स आया, फाइव प्लस फाइव टेन आया, वन कैरी, वन कैरी, ठीक है, किसको प्लस किया था, फाइव प्लस फाइव टेन आया था, वन कैरी, तो nine plus four thirteen, fourteen हो जाएगा।
और ये वन तो फोर हो जाएगा, तो four four zero six four rupees. भाई साहब किसी को डायरेक्ट प्लस ना बने तो साइड में कर लेना, जैसे बचपन में अपन करते थे। किसी को अगर ये डायरेक्ट समझ ना आया हो तो साइड में ऐसे आप प्लस कर लेना, ऐसे आप प्लस कर लेना, ठीक है। चलो पॉज करो। चलिए तो नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन में आ जाते हैं। लिखा है each of A and B opened recurring deposit accounts in a bank. दो इंसान हैं, ठीक है, दो अलग अलग इंसान हैं, दोनों ने Recurring Deposit Account खुलवाया, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। A deposit rupees twelve thousand per month. चलो मैं एक ही बात करूं, अगर मैं एक ही बात करूं तो पी दिया है ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़, पी दिया है ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ और फॉर थ्री ईयर्स, एन दिया है थ्री ईयर्स, थ्री ईयर्स मतलब थर्टी सिक्स मंथ, थ्री ईयर्स मतलब थर्टी सिक्स मंथ, आया समझ में, three into twelve. And B deposit rupees fifteen hundred, B का यहाँ लिख देता हूँ, जो बी है, ठीक है, जो बी है उसको अलग कलर से करते हैं। बी जो है वो कितने रुपीस डिपॉजिट करता है, fifteen hundred rupees per month for two one by two years, ढाई साल, टू पॉइंट फाइव ईयर्स। तो two years means twenty four months, two years means twenty four months, आधा साल और मतलब सिक्स मंथ और, तो यहां पर एन हो जाएगा थर्टी मंथ्स, ठीक है। और देखो आगे क्या लिखा है, find the maturity, who will get more amount by how much, किसको ज्यादा मैच्योरिटी मिलने वाली है, किसको लास्ट में ज्यादा पैसे मिलेंगे और कितना ज्यादा मिलेगा वो माइनस करके पता चलेगा। If the rate of interest paid by the bank ten percent per annum, दोनों को टेन परसेंट पर एनम मिले हैं तो दोनों के लिए आर, दोनों के लिए आर कितना है टेन परसेंट, दोनों के लिए आर कितना है टेन परसेंट, आर है टेन परसेंट, ठीक है। इधर आ जाओ भैया तुम, अब तुम सही हो। चलो दोनों की मैच्योरिटी वैल्यू निकालते हैं अपन, ठीक है, दोनों की मैच्योरिटी वैल्यू। तो मैच्योरिटी वैल्यू का फॉर्मूला होता है P into N plus P into N into N plus one upon two into twelve into R by hundred, यही होता है। अरे भाई साहब यहाँ पर प्रिंसिपल जो है ना बारह सौ है, मैंने बारह हजार लिख दिया है, बारह सौ है, बारह सौ, ठीक है, ध्यान देना ट्वेल्व हंड्रेड था। चलो रखते हैं, वैल्यू रखते हैं, ट्वेल्व हंड्रेड इंटू एन, एन मतलब thirty six plus twelve hundred into N thirty six into thirty six plus one thirty seven upon twenty four into R ten upon hundred. चलिए सॉल्व करते हैं, सर ये वाले दो ज़ीरो काट दो, काट दिए, ठीक है, काट दिए दो ज़ीरो। अब क्या करेंगे सर, ट्वेंटी फोर ट्वेल्व की टेबल में टू टाइम्स आता है, थर्टी सिक्स ट्वेल्व की टेबल में थ्री टाइम्स आता है, बिल्कुल सही बोल रहे हो यार। सर अब एक काम करो, आप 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 टू को काट दो, ट्वेल्व सिक्स आ जाएगा। अच्छा ठीक है ठीक है। अब आप इंटू कर दो सर इनको, thirty six into twelve three sixty, three sixty में seventy two, four thirty two, four thirty two और डबल जीरो। अब इनको भी इंटू कर दो sir, six into three eighteen, six into three eighteen, eighteen into thirty seven निकालें, चलिए eighteen into thirty seven, seven into eight fifty six, seven two one seven twelve, three into eight twenty four, three into one three five, six six six, triple six और एक जीरो, ट्रिपल सिक्स और एक जीरो, प्लस कर दो सर लास्ट वाला zero zero, six plus zero six, six plus two eight, six plus three nine और फोर। इतना मिला ए को। चलिए बी को कितना मिला, चलिए चेक किया जाए। बी का चेक करते हैं, maturity value P into N plus P into N into N plus one upon two into twelve into R by hundred. कर रहे हो ना भाई साहब? हाँ, वैल्यू पुट करो जल्दी से। P मतलब फाइव हंड्रेड, एन मतलब thirty, plus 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 fifty into thirty, N plus one, thirty plus one thirty one है ना, टू इंटू ट्वेल्व, छोड़ दो सर, काहे टेंशन ले रहे हो। आर है टेन अपॉन हंड्रेड, ठीक है। अरे सर फिफ्टीन नहीं था, फिफ्टीन हंड्रेड था, फिफ्टीन हंड्रेड था। अब काट दो सर, ये वाले दो जीरो और ये वाले दो जीरो खत्म हो गए सर, बहुत बढ़िया। और कौन खत्म होना चाहता है सर? ट्वेल्व सिक्स की टेबल में आता है टू टाइम्स और थर्टी सिक्स की टेबल में आता है फाइव टाइम्स। अच्छा सर टू की टेबल में टेन आता है फाइव टाइम्स। अच्छा ठीक है सर, अब तो सॉल्व करना ही पड़ेगा। अब इंटू मारते हैं, फिफ्टीन इंटू थ्री कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव और तीन जीरो, ठीक है। यहाँ ऊपर क्या क्या बचा है, फिफ्टीन बचा है, फाइव बचा है, थर्टी वन बचा है, फाइव बचा है। तो fifteen into five seventy five, seventy five into five three seventy five, three seventy five into thirty one, three seventy five into thirty one, three seventy five into thirty one, नीचे भी एक टू बचा है, ध्यान रखना। Three seventy five into thirty one, three seventy five into thirty one, three seventy five into thirty one, तो ये हो जाएगा थ्री सेवेंटी फाइव into three into five fifteen, one carry, three into seven twenty one, twenty two, three into three nine eleven, plus करते हैं फाइव ट्वेल्व, ये हो जाएगा six one one, one one six two five, one one six two five, one one six two five into करने में आ रहा है और नीचे टू है, और नीचे टू है, तो वन वन सिक्स टू फाइव आ रहा है, वन वन सिक्स टू फाइव आ रहा है, वन वन सिक्स टू फाइव आ रहा है, तो वन वन सिक्स टू फाइव को टू से डिवाइड लगा देते हैं, वन वन सिक्स टू फाइव को टू से, वन वन सिक्स टू फाइव को टू से, two into five ten, one carry नीचे six, two into eight sixteen, ठीक है, और नीचे कितना आया टू आया, तो ये आया वन, फिर नीचे आया फाइव, तो आया टू, नीचे बचा four, one point five, five eight one two point five, five eight one two point five, five eight one two point five. समझ में आया कि नहीं आया? देखो ना यार, यहाँ पे जगह नहीं थी, मैं इसलिए दूसरे जगह करा के दिखाता हूँ। Eleven six two five, eleven six two five upon two, भैया ये तो बनता होगा ना यार, ये तो बनता होगा, लेकिन चलो सबके लिए है। टू इंटू फाइव होता है टेन, वन सिक्स एट होता है सिक्सटीन, नीचे आया टू, वन टाइम्स टू, नीचे आया फाइव, टू टाइम्स फोर, नीचे आया वन, लगाया decimal zero five, five eight one two point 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 five. चलो प्लस करते हैं, five eight one two point five, five eight one two point five, तो फोर्टी फाइव थाउजेंड में five eight one two point five, तो ये रहेगा point five two one eight zero one, five zero eight one two point five, five zero eight one two point five, five zero eight one two point five rupees. इतना बी को मिला। किसको ज़्यादा मिला भैया? ए को मिला था four nine eight six zero, B को मिला फाइव जीरो एट वन टू। भैया ये फोर्टी नाइन थाउजेंड समथिंग है, ये फिफ्टी थाउजेंड समथिंग है, तो बी को ज़्यादा मिला। और कितना ज़्यादा मिला? फोर नाइन एट सिक्स जीरो से माइनस करते हैं, फोर नाइन एट सिक्स जीरो से माइनस कर देते हैं, तो ये आ जाएगा पॉइंट फाइव टू, ये इलेवन बनेगा, इलेवन माइनस सिक्स कितना होता है फाइव, सेवनटीन माइनस एट नाइन, ठीक है, सेवनटीन माइनस एट नाइन, फाइव का इधर गया था तो ये बन गया था आपका, फाइव से लिया था nine zero, nine fifty two point five, nine fifty two point five. तो यहाँ पे लिखूंगा मैं B gets nine fifty two point five rupees more maturity value than A. Pause किया जाए।
चलिए नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन में आते हैं। पहला पार्ट, अगर मैंने पहला पार्ट करके दिखाया तो सेकंड पार्ट आप करोगे। पहले पार्ट में लिखा है Puneet has a recurring deposit account in a Bank of Baroda and deposit rupees one forty, one forty per month, one forty per month. ये जो वन फोर्टी पर मंथ है ये क्या है? ये सर पी है, तो पी दिया है वन फोर्टी रुपीज। आगे फॉर फोर इयर्स, चार सालों के लिए, वन ईयर में ट्वेल्व मंथ्स होते हैं तो चार सालों में कितने हो जाएंगे? फोर इंटू ट्वेल्व फोर्टी एट, तो यहाँ पर एन हो जाएगा फोर्टी एट। आगे find the rate of interest. अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना, अरे ये तो भूल गए sir, he gets eight zero nine two maturity, maturity value दी है एट जीरो नाइन टू, जो अभी तक हम तीन क्वेश्चंस में निकाल रहे थे वो हमें दी है, मैच्योरिटी वैल्यू दी है, तो हमें आर निकालना है। चलिए निकालते हैं। तो मैच्योरिटी वैल्यू का फॉर्मूला होता है P into N plus P into N into N plus one upon two into twelve into R by hundred. Maturity value हमें दी है एट जीरो नाइन टू, तो eight zero nine two maturity value, P into N, P है वन फोर्टी इंटू एन है फोर्टी एट, पी है वन फोर्टी इंटू एन है forty eight into N plus one forty nine, two into twelve into R upon hundred. R तो निकालना है सर, आर अपॉन हंड्रेड। चलो कुछ कैंसिल कर लेते हैं अगर हो जाता है तो। सर एक जीरो से एक जीरो गया, बहुत बढ़िया। सर ट्वेल्व की टेबल में ट्वेल्व आता है वन टाइम्स और फोर्टी एट आता है four times. Twelve into four forty eight होता है कि नहीं होता है? होता है सर। सर टू की टेबल में टू आता है वन टाइम्स और फोर आता है टू टाइम्स। अच्छा अच्छा। सर टेन की टेबल, सॉरी टू की टेबल में टेन आता है फाइव टाइम्स और फोर्टीन आता है सेवन टाइम्स। अच्छा और कुछ नहीं सर, इतना बाकी तो बचेगा, तो जो बचा है उसको लिखता हूं eight zero nine two forty eight into fourteen निकाल लेता हूँ। Forty eight into fourteen, four into eight thirty two, four into four sixteen, nine और forty eight two, nine plus eight seventeen, six, six seventy two. तो six seven to zero, zero कैसे, ये वाला सर। अच्छा क्या बचा है, सेवन बचा है, टू बचा है, seven into two fourteen, seven into two fourteen, fourteen into forty nine upon five बचा है, ठीक है। Seven into two fourteen, into forty nine into R into R upon five बचा है। अच्छा चलो ठीक है, आगे सॉल्व करते हैं। अब सर सिक्स सेवन टू जीरो को वहां ले जाऊं, ले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। Eight zero nine two minus six seven two zero equal to fourteen into forty nine into R upon five. अभी इंटू नहीं करता हूँ, क्या पता कुछ कैंसिल हो जाए, है ना। चलो माइनस करते हैं, एट जीरो नाइन टू में से सिक्स सेवन टू जीरो माइनस किया, टू बचा, सेवन बचा, और यहाँ क्या बचा, थर्टीन बचा, वन थ्री सेवन टू। तो one three seven two equal to fourteen into forty nine upon five into R. R को छोड़ दिया अकेले कि भैया तुम बैठो अकेले, बाकी सब उधर जाएंगे, तो वन थ्री सेवन टू के पास फाइव चला जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई पता है कि नहीं, नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे, ऐसे ही होता है ना। तो फाइव चला जाएगा ऊपर, फोर्टीन और फोर्टी नाइन नीचे आ जाएगा, और यहां बचेगा आर। अगर ये क्वेश्चन थोड़ा सा भी सही है, हमें बेवकूफ़ बनाए क्वेश्चन नहीं कर रहा है, तो फोर्टीन के टेबल वन थ्री सेवन टू आना चाहिए या फोर्टी नाइन के टेबल वन थ्री सेवन टू आना चाहिए। तो मैं चेक करता हूँ, वन थ्री सेवन टू फोर्टीन की टेबल में आता है क्या? Fourteen into nine, fourteen into nine sir one twenty six होता है, माइनस कर लोगे तो वन वन टू आ जाएगा। आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? आ जाएगा सर, आ गया, आ गया। ये एट टाइम्स होता है, एट टाइम्स। तो सर फोर्टीन को हमने लगाया फोर्टीन से, तो ऊपर आया नाइन्टी एट, फिर फोर्टी नाइन की टेबल में नाइन्टी एट आता है टू टाइम्स, कहानी खत्म हो गई, आंसर आ गया। Two into five ten percent equal to R, ten percent equal to R, ten percent equal to R. तो चलिए जल्दी से इसका आंसर निकाल के कमेंट सेक्शन में आंसर बताना, ठीक है, निकाल लो, देखें ला पाते हो कि नहीं। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें Mrs Geeta deposited rupees three fifty per month, rupees three fifty per month, मतलब ये क्या दिया, ये प्रिंसिपल दिया है रुपीज थ्री फिफ्टी। आगे देखिए क्या लिखा है, in a bank for one year and three month, for one year and three month. One year मतलब ट्वेल्व मंथ हो जाएंगे और एक्स्ट्रा थ्री मंथ मतलब पंद्रह मंथ हो जाएंगे टोटल। तो यहाँ पे एन हो जाएगा फिफ्टीन मंथ, यहाँ पे एन हो जाएगा फिफ्टीन मंथ। समझ में आया कि नहीं आया भाई? यहाँ पे लिखा है कि three fifty rupees per month in a bank for one year, one year मतलब ट्वेल्व मंथ्स होते हैं और थ्री मंथ एक्स्ट्रा तो मतलब फिफ्टीन मंथ हुए। आगे लिखा है in the recurring deposit scheme if the maturity value of her deposit is, maturity value दी है, मैच्योरिटी वैल्यू कितनी दी है, five five six five rupees.
ये दी है मैच्योरिटी वैल्यू, तो हमें क्या निकालना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट आर निकालना है। अभी किया था ना पिछला क्वेश्चन, उसी के प्रकार है। तो चलिए करते हैं। तो सबसे पहले मैच्योरिटी वैल्यू, मैच्योरिटी वैल्यू का फॉर्मूला होता है P into N plus P into N into N plus one upon two into twelve into R by hundred. ठीक है, तो मैच्योरिटी वैल्यू कितनी दी है, five five six five. Maturity value है five five six five, principal है three fifty into N, N क्या है यहाँ पर फिफ्टीन प्लस प्रिंसिपल है थ्री फिफ्टी इंटू एन है फिफ्टीन और fifteen plus one sixteen, fifteen plus one sixteen upon two into twelve plus R into hundred, R मतलब rate of interest, sorry plus नहीं होता इंटू होता है, इंटू आर बाई हंड्रेड। चलिए इसे सॉल्व करते हैं, देखें कुछ कैंसिल हुआ कि नहीं। सबसे पहले ये वाला ज़ीरो और ये वाला ज़ीरो कैंसिल हुआ, ठीक है। इसके बाद टू की टेबल में सिक्सटीन आता है एट टाइम्स, ट्वेल्व फोर की टेबल में आता है थ्री टाइम्स और एट फोर की टेबल में आता है टू टाइम्स। इसके बाद थ्री की टेबल में फिफ्टीन आता है फाइव टाइम्स। इसके बाद टेन फाइव की टेबल में आता है टू टाइम्स और टू से टू कैंसिल हुआ, तो बचा क्या है लिख लेते हैं। बचा है five five six five, fifteen into thirty five, fifteen into thirty five, fifteen into thirty हो जाएगा फोर फिफ्टी, फिफ्टीन इंटू थर्टी हो जाएगा फोर फिफ्टी, फोर फिफ्टी में सेवेंटी फाइव और ऐड करना होगा, है ना, फोर फिफ्टी में सेवेंटी फाइव और ऐड करना होगा, तो फोर फिफ्टी में सेवेंटी फाइव और ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा five twenty five, five twenty five, तो five to five zero plus नीचे कुछ बचा नहीं है, यहाँ बचा है थर्टी फाइव, बस थर्टी फाइव इंटू आर यही बचा है। इसको उधर ले जाता हूँ फाइव टू फाइव जीरो को, तो फाइव टू फाइव जीरो को उधर ले गया मैं, तो ये बना five five six five minus five two five zero equal to thirty five R. दोनों को माइनस कर लेंगे तो five five six five five two five zero, यहाँ पे आया five one three three one five, three one five, तो three one five equal to thirty five R, ये थर्टी फाइव इंटू में नीचे जाएगा डिवाइड में, तो three one five upon thirty five. भाई साहब थर्टी फाइव की time three one five nine times आता है, तो nine percentage equal to R, nine percentage equal to R, ये हमारा आंसर हो जाएगा। पॉज किया जाए।
चलिए तो नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। लिखा है कि एक Recurring Deposit Account है ऑफ रुपीज 1200 पर मंथ। तो पी दिया है हमें 1200 रुपीज, समझ गए होगे ना अभी तो ये पी है। Has a maturity value of rupees 12440। Maturity value दी है, मैच्योरिटी वैल्यू, मैच्योरिटी वैल्यू दी है 12440, 12440। आगे रेट ऑफ इंटरेस्ट आर दिया है 8 परसेंटेज, ठीक है। लिखा है is calculated at the end of every month, find the time in months. भैया एन निकालना आपकी बार। तो अब ये तीसरा टाइप के क्वेश्चन में आ गए जिससे हमसे एन पूछा जा रहा है। तो चलिए फाइंड करते हैं एन, कोई बड़ी बात है नहीं, फॉर्मूला लगाएंगे बस। तो, अ, मा-, अ, मैच्योरिटी वैल्यू का फॉर्मूला होता है P into N plus P into N into N plus one upon two into twelve into R upon hundred, यही होता है फॉर्मूला। अब वैल्यूज पुट कर लेते हैं। मैच्योरिटी वैल्यू दी है 12440, प्रिंसिपल अमाउंट है 1200 into N plus 1200 into N into N plus one upon two into twelve into R eight by hundred. चलिए जो कैंसिल हुआ उसको अपन कैंसिल कर लेते हैं, जो भी हो रहा है। भाई साहब ये 12 तो पूरा गया है इस 12 से, 2 की टेबल में 8 जाता है 4 टाइम्स, ठीक है, ठीक है सर। तो यहां पर ये बच रहा है one two double four zero twelve hundred N plus, यहां पे बचा है four N into N plus one, four N into N plus one ये बच रहा है। अब आप ढंग से देखो, फोर एन का एन से इंटू होगा, फोर एन का वन से इंटू होगा, तो ये हो जाएगा one two double four zero twelve hundred N, four N का इंटू करेंगे तो क्या हो जाएगा four N square plus four N. अब सबको उधर ले जाएंगे तो यहां बचेगा जीरो, फोर एन स्क्वायर। भाई ये क्वाड्रेटिक बन रही है, क्या बन रही है, क्वाड्रेटिक। तो फोर एन स्क्वायर को पहले लिखेंगे, फोर एन स्क्वायर को पहले लिखेंगे, उसके बाद ये फोर एन और twelve hundred, four N plus twelve hundred कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा sir one two zero four N, like term है ना यार, one two zero four N minus one two double four zero, one two double four zero. अच्छा अब आपको एक चीज़ पता होगी कि इसमें चार कॉमन दिख रहा है आपको, चार कॉमन दिख रहा है, तो मैं चार को कॉमन कर देता हूं तो अंदर बचेगा भैया फोर एन स्क्वायर का आपने फोर ले लिया, फोर एन स्क्वायर का फोर ले लिया, एन स्क्वायर बचा कि नहीं बचा, ट्वेल्व हंड्रेड को अगर आप फोर से डिवाइड लगाओगे थ्री हंड्रेड आएगा। ट्वेल्व हंड्रेड को अगर आप फोर से डिवाइड लगाते थ्री हंड्रेड आता, लेकिन थ्री जीरो वन आएगा क्योंकि वन टू जीरो फोर है। तो लगा के देख लो, वन टू जीरो फोर को फोर से डिवाइड लगा के देख लो, थ्री जीरो वन आएगा। तो ये हो जाएगा three zero one n minus, इसको लगा देते हैं फोर से divide, one two four four zero, four से डिवाइड लगाया, फोर इंटू थ्री is twelve, नीचे आया फोर्टी फोर, इलेवन, ये फोर्टी फोर, यहाँ बचा zero, three one one zero, three one one zero, three one one zero. ठीक है, ये जो फोर इंटू में है ये चला जाएगा जीरो के नीचे तो जीरो हो जाएगा। तो zero equal to n square plus three zero one n minus three one one zero. चलिए मिडिल टर्म स्प्लिट करते हैं, फैक्टराइज करते हैं। मिडिल टर्म कैसे स्प्लिट किया जाता है आपको पता है कि नहीं पता है? हाँ आपको पता है कि नहीं पता है भाई? यहाँ पर एन स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है वन, एन स्क्वायर कोएफिशिएंट क्या है वन, और लास्ट टर्म क्या है, लास्ट टर्म क्या है थ्री वन वन जीरो। तो फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म को इंटू किया जाता है। ये जो फर्स्ट कोफिशिएंट होता है ना यहाँ पे एन स्क्वायर का, तो ये वाले डिजिट और ये वाले डिजिट को इंटू किया जाता है और देखा जाता है कि किसकी टेबल में आ रहा है। ठीक है, ये देखा जाता है कि ये किसकी टेबल में आ रहा है। तो अगर आप ढंग से देखेंगे तो ये three one one into ten है, थ्री वन वन जीरो क्या है, थ्री इलेवन इंटू टेन है, और थ्री इलेवन और टेन को माइनस करने से थ्री जीरो वन आएगा। आपको जैसे भी स्प्लिट करते बनता है, फैक्टराइज करते बनता है, वो आपकी मर्जी है, आप करो, आपको जैसे भी छोटी क्लास में बताया गया है। ठीक है, अब जिसको नहीं पता है वैसे तो पता होगा कि पहला टर्म और लास्ट टर्म को इंटू करना पड़ता है, जो आए तो फैक्टर्स निकाल लो, या तो डायरेक्ट समझ में आए तो डायरेक्ट कर लो कि भैया थ्री वन वन जीरो किसको इंटू करना है, कौन सी दो चीज़ें हैं जिनको इंटू करने में आ रहा है, तो three double one into ten. Sir यही क्यों ले रहे हो आप, क्योंकि इन दोनों को माइनस करने से थ्री जीरो वन मिलेगा। हमें वो दो नंबर चाहिए होते हैं जिनको इंटू करने से ये आए और प्लस माइनस करने से मिडिल टर्म आए, तो मिडिल टर्म मिलेगा ना थ्री वन वन माइनस टेन। तो चलिए स्प्लिट करते हैं इसको, तो zero equal to n square plus three one one minus ten, क्योंकि थ्री जीरो वन मिलेगा, three one one n minus ten n. तो ये मिडिल टर्म क्या हो गया, दो हिस्सों में स्प्लिट हो गया, और लास्ट वाला टर्म एज इट इज, पहले दो में एन कॉमन है तो बचा n plus three one one, आखिरी दो में माइनस टेन कॉमन है तो माइनस टेन कॉमन लिया तो ये बचा एन। जैसे ही आप माइनस कॉमन लेते हो ना तो ये वाली साइन पकड़ जाती है, ये वाली, क्यों माइनस साइन कॉमन ले रहे हो तो ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा, प्लस होता तो माइनस हो जाता। थ्री वन वन जीरो को टेन से डिवाइड लगाओगे थ्री वन वन आएगा। भैया माइनस टेन का इंटू करोगे तो माइनस ही तो हो जाएगा ना वापस। इसके बाद क्या करते थे सर, इसके बाद ये दो ब्रैकेट कॉमन है, माइनस के इस तरफ भी ये ब्रैकेट, माइनस के उस तरफ भी वो ब्रैकेट, तो n plus three one one बाहर आ जाएगा।
N plus three one one बाहर आ जाएगा। सर ये तो एन कॉमन लिए थे ना आप, हाँ एन कॉमन लिया था मैं, तो n plus three one one बाहर आ जाएगा, क्या बचेगा एन माइनस टेन, क्या बचेगा एन माइनस टेन। भाई n plus three one one बाहर आ जाएगा तो क्या बचेगा एन माइनस टेन। दोनों को जीरो के बराबर रखोगे, n plus three one one को भी जीरो के बराबर रखा तो थ्री वन वन उधर गया तो माइनस थ्री वन वन हो गया। गलत बात है भैया, गलत बात है, ये नॉट पॉसिबल केस है, not possible, not possible. Sir क्यों नॉट पॉसिबल है, ऐसा क्या है इसमें भैया? एन का मतलब मंथ, मंथ नेगेटिव कैसे हो सकते हैं, मंथ नेगेटिव कैसे हो सकते हैं? एन माइनस टेन को जीरो के बराबर रखोगे ये वाला ब्रैकेट तो एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी टेन, ये हो जाएगा हमारा आंसर। ठीक है, तो हमारा आंसर हो जाएगा एन इक्वल टू टेन। हमारा आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा एन इक्वल टू टेन, ये हो जाएगा हमारा आंसर। पॉज करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, बिल्कुल सेम टाइप है जैसे पिछला किया था। Mister Gulati has a recurring deposit account of rupees three hundred rupees per month, मतलब ये पी दिया है हमें, ये दिया है P three hundred rupees. If the rate of interest is twelve percent, R दिया है twelve percentage, and the maturity value of the account is eight one double zero, maturity value. Find the time, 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 time in years, time in years. वैसे अपन जो एन निकालेंगे ना वो किस में निकलेगा, मंथ में निकलेगा। अपन जो एन निकालेंगे वो मंथ में निकलेगा, तो उसे ईयर में बदल देंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं। हमारा फॉर्मूला जो है वो टाइम मंथ में देगा, लेकिन अपन उसको ईयर में बदल देंगे। तो चलिए फॉर्मूला लगा लेते हैं। Maturity value equal to P into N plus P into N into N plus one upon two into twelve into R by hundred. Maturity value कितनी दी गई है, एटी वन हंड्रेड। मैच्योरिटी वैल्यू दी है एटी वन हंड्रेड और three hundred into N, three hundred into N, N तो नहीं दिया भाई साहब, प्लस थ्री हंड्रेड पी की जगह three hundred into N into N plus one upon two into twelve plus rate of interest is twelve upon hundred. ये दो जीरो, ये दो जीरो कैंसिल। सर ये साइन गलत लगाए हो आप, ये साइन सही कर लो, ठीक है। दो जीरो दो जीरो कैंसिल, ये वाला ट्वेल्व और ये वाला ट्वेल्व भी कैंसिल, बचा है ऊपर थ्री और नीचे बचा है टू। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, तो बचा है eighty one hundred equal to three hundred n plus three upon two into n into n plus one, बस ये बचा है। एलसीएम आ जाएगा टू, ठीक है, तो एलसीएम ले लेंगे टू, इधर eighty one hundred as it is पहले लिख लेता हूँ, एलसीएम ले लेंगे टू, तो two into three hundred six hundred n plus यहाँ पर थ्री एन और n plus one as it is रहेगा, रहेगा नहीं यार, इसके डिनोमिनेटर टू है, एलसीएम भी टू है, तो वो तो एज इट इज रहेगा। ये टू भाई साहब चला जाएगा क्रॉस मल्टीप्लाई होने, तो two into eighty one hundred, eighty one into two one sixty two, तो वन सिक्सटी टू और double zero, six hundred n plus three hundred n into n, three n sorry three n into n, three n square, फिर three n into one, three n हो जाएगा, तो जाएगा zero equal to three n square plus ये हो जाएगा six zero three n minus one six two और डबल जीरो, वन सिक्स टू और डबल जीरो। अब ये शायद थ्री से सारे कैंसिल हो जाएंगे, तो मैं थ्री कॉमन निकाल लेता हूँ, तो अंदर बचेगा यहाँ एन स्क्वायर। सिक्स जीरो थ्री को अगर आप थ्री से डिवाइड लगाओगे तो टू जीरो वन आएगा, टू जीरो वन, और इसको अगर थ्री से लगाओगे तो फाइव करके दिखा देता हूँ, देखो थ्री से लगाओगे तो three into five is fifteen, one two, तो फोर लगाया तो वन टू दो zero, fifty four hundred, fifty four hundred. ये थ्री आपको पता है इंटू में है, जीरो के नीचे चले जाएगा, तो n square plus two zero one n minus fifty four hundred. फिर से मिडिल टर्म को स्प्लिट करना पड़ेगा, जैसे आपसे बनता है वैसे करो, ठीक है। मैं नॉर्मल तरीका बता देता हूँ। नॉर्मल तरीका क्या होता है कि जो पहला टर्म होता है, जैसे पहला टर्म यहाँ पे वन है, जो पहला टर्म मतलब कोफिशिएंट मतलब एक ही वैल्यू, तो जो एन स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है या एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है उसको और लास्ट वाले नंबर को इंटू किया जाता है। तो क्या फिफ्टी फोर हंड्रेड आएगा? आएगा सर। अब मुझे ऐसे दो चीज़ चाहिए जिसे इंटू करने फिफ्टी फोर हंड्रेड आए, जिसे इंटू करने फिफ्टी फोर हंड्रेड आए और प्लस माइनस करने में टू जीरो वन आए। जैसे फिफ्टी फोर हंड्रेड आता है आपका fifty four, two into twenty seven होता ना, तो two twenty seven into two hundred, two into twenty seven fifty four दो जीरो, हाँ सही है सर, सही है। लेकिन दिक्कत ये है, जानते हो दिक्कत ये है कि इनको प्लस करने में टू हंड्रेड और ट्वेंटी सेवन को प्लस करने टू ट्वेंटी सेवन आएगा, टू हंड्रेड और ट्वेंटी सेवन को प्लस करने टू ट्वेंटी सेवन आएगा, और टू हंड्रेड और ट्वेंटी सेवन को माइनस करने में भी टू जीरो वन नहीं आएगा। हमें दो ऐसी चीज़ चाहिए होती है जिसे इंटू करने फिफ्टी फोर हंड्रेड तो आए, लेकिन उन्हें प्लस या माइनस करने टू जीरो वन आए। तो यार फिफ्टी फोर हंड्रेड था इसलिए मैंने दो सौ सोचा, अब मैं ऐसे ही तीन सौ सोच सकता हूँ, तो थ्री हंड्रेड में क्या इंटू करें जो फिफ्टी फोर हंड्रेड आए, एटीन, Eighteen into three fifty four और दो जीरो, लेकिन थ्री हंड्रेड और एटीन को प्लस का ये तो और ज़्यादा हो गया, थ्री एटीन हो गया। यहाँ पे कम से कम टू टू सेवन था, तो चलो इसको टू फिफ्टी या टू ट्वेंटी फाइव की टेबल से सोचते हैं, टू ट्वेंटी फाइव की टेबल से या टू फिफ्टी की टेबल से। तो फिफ्टी फोर हंड्रेड को अगर मैं टू ट्वेंटी फाइव से डिवाइड लगाऊं तो कितने टाइम्स में आएगा? जैसे two twenty five into two four fifty, यहाँ बचेगा नाइन्टी और जीरो, चौबीस, चौबीस, टू ट्वेंटी फाइव और twenty four, two twenty five into twenty four क्या आ रहा है? Two twenty five into twenty four, fifty four hundred आ रहा है। और भाई साहब इनको माइनस करोगे दो सौ एक मिल जाएगा आपको, मिलेगा कि नहीं मिलेगा? तो ये हो गया है हमारा स्प्लिट। तो N square two twenty five N minus twenty four N minus fifty four hundred. तो एन कॉमन लिया हमने, तो एन प्लस टू ट्वेंटी फाइव, यहाँ से माइनस ट्वेंटी फोर कॉमन लिया, तो यहाँ पर बचा एन और ये बना प्लस फिफ्टी फोर को ट्वेंटी फोर से डिवाइड लगाओ तो टू ट्वेंटी फाइव ही आएगा। तो एन प्लस टू ट्वेंटी फाइव हमारा कॉमन है, एन प्लस टू ट्वेंटी फाइव, ये दो ब्रैकेट कॉमन है, और क्या बचेगा एन माइनस ट्वेंटी फोर। दोनों को जीरो के बराबर रखोगे, दोनों को जीरो के बराबर रखोगे तो यहाँ से एन माइनस ट्वेंटी फोर को जीरो के बराबर रखोगे तो एन की वैल्यू ट्वेंटी फोर आ जाएगी। इसको रखोगे तो नेगेटिव आएगा, तो एन की वैल्यू ट्वेंटी फोर आ जाएगी, ट्वेंटी फोर, एन की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी फोर, मतलब टू ईयर्स। अपना तो आंसर मंथ में आता है ना, लेकिन अपने को ईयर्स में बताना था, तो दो साल इसका आंसर हो जाएगा। पॉज कर सकते हैं। चलिए तो लास्ट क्वेश्चन में आते हैं, बेहतरीन क्वेश्चन है। लिखा है Rishabh has a recurring deposit account in a post office for three years. Total तीन सालों तक उसके पास Recurring Deposit Account था। Three years means thirty six month. ठीक है, अभी तक तो शायद आप समझ गए होंगे, हर टाइप के मैंने आपको क्वेश्चन कराए, ईयर्स को मंथ बदलना पड़ता है। ठीक है, तो थर्टी सिक्स मंथ तक उसने अपना Recurring Deposit Account खोले रखा था और रेट ऑफ इंटरेस्ट था आठ परसेंट। अगर उसे ट्रिपल नाइन जीरो इंटरेस्ट मिला है, भाई साहब इंटरेस्ट मिला है, ये तो पहली बार है कि वो हमें इंटरेस्ट दे रहा है। याद करो मैंने आपको इंटरेस्ट का, याद करो मैंने आपको इंटरेस्ट का फॉर्मूला बताया था। मैंने जब फॉर्मूला डिराइव कराया था तो मैंने आपको इंटरेस्ट का फॉर्मूला बताया था। ये देखो यहाँ पर, यहाँ पर मैंने इंटरेस्ट का फॉर्मूला बताया था आपको, P into N N plus one upon two into twelve into R upon hundred. तो मैच्योरिटी वैल्यू क्या थी? मैच्योरिटी वैल्यू का जो फॉर्मूला बना था, मैच्योरिटी वैल्यू का जो फॉर्मूला बना था वो था अमाउंट प्लस इंटरेस्ट, कि भैया आप कितना सबमिट करते हो और कितना ब्याज मिलता है, तो मिला के मैच्योरिटी वैल्यू थी। तो इंटरेस्ट का ये फॉर्मूला होता है, ये ये यहां से लेकर यहां तक इंटरेस्ट होता है और यहां से लेकर यहां तक ये अमाउंट होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आ, हमें दिया है इंटरेस्ट, लिख देता हूँ भैया यहाँ पर इंटरेस्ट दिया है, कितना दिया है इंटरेस्ट, नाइन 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 जीरो, ये इंटरेस्ट इतना ब्याज दिया है, ठीक है। तो ये हमारा लास्ट टाइप है जब हमें इंटरेस्ट दे दे, ठीक है। वैसे आप कर लोगे, मेरे को पता है, इतना मैंने आपको बता दिया है। Find the monthly instalment, monthly instalment मतलब पी निकालना आपको, मंथली इंस्टॉलमेंट मतलब पी निकालना, amount of maturity, maturity value निकालनी, ठीक है, amount of maturity, maturity value निकालनी है, निकाल लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। तो सबसे पहले आपको दिया है इंटरेस्ट, सबसे पहले आपको दिया है इंटरेस्ट, तो मैच्योरिटी वैल्यू का फॉर्मूला होता है अमाउंट प्लस इंटरेस्ट। अमाउंट का मतलब पी इंटू एन होता है और इंटरेस्ट का मतलब होता है P into N N plus one upon two into twelve into R by hundred. तो क्योंकि मुझे इंटरेस्ट दिया है तो मैं सिर्फ इतना फॉर्मूला लगाऊंगा। तो इंटरेस्ट का फॉर्मूला होता है P into N into N plus one upon two into twelve into R upon hundred. Interest मेरे को दिया है ट्रिपल नाइन जीरो, प्रिंसिपल मुझे निकालना है, एन मुझे दिया थर्टी सिक्स, तो अगर एन थर्टी सिक्स है तो N plus one thirty seven हो जाएगा, टू इंटू ट्वेल्व, आर मेरे को दिया है एट अपॉन हंड्रेड। चलिए कैंसिल करते जाते हैं जो जो कैंसिल हो रहा है। सबसे पहले ट्वेल्व की टेबल में ट्वेल्व आता है वन टाइम्स और थर्टी सिक्स आता है थ्री टाइम्स। टू की टेबल में एट आएगा फोर टाइम्स, ठीक है ठीक है ठीक है। तो यहां पर ये वाला सौ इधर पहुंचा देते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई लगा देते हैं, ये वाला सौ इधर पहुंचा देते हैं, तो ये हो जाएगा नाइन नाइन। सर फोर और हंड्रेड को काट दो, यार काट दूंगा कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पच्चीस हो जाएगा, फिर ट्वेंटी फाइव को इंटू करने थोड़ा सा कष्ट होगा, तो हम नहीं चाहते हैं कष्ट हो, मैथ आसान बनी रहे। तो दो जीरो इधर ले गए हम, एक जीरो पहले साथ दो जीरो उधर चला गया। पी इंटू इधर क्या बचा है, इधर बचा है sir three into four twelve, twelve into thirty seven, तो थर्टी सेवन इंटू ट्वेल्व ये आ जाएगा सेवेंटी फोर और ये आ जाएगा थर्टी सेवन, तो four fourteen one four, triple four आ जाएगा। आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? आ जाएगा सर, आप बोल रहे हो तो आ ही जाएगा भाई। Three into four twelve, twelve into thirty seven triple four आ जाएगा। अब ट्रिपल फोर को ले जाओ नीचे, नाइन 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 एक दो तीन upon triple four equal to P. चलो डिवाइड लगा के देखता हूँ एग्जैक्ट आंसर आता है कि नहीं आता है। नाइन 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 एक दो तीन, इसे लगाते ट्रिपल फोर से, ट्रिपल फोर का दो गुना होता है ट्रिपल एट, होता है कि नहीं होता है? अब जब माइनस करोगे तो आएगा वन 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 और ये जीरो, फिर टू टाइम्स करोगे तो आएगा ट्रिपल एट, माइनस करोगे तो वन से इधर गया तो ये हो जाएगा टेन, टू, ये टेन बनेगा तो वन इधर जाएगा टू, ये टेन बनेगा तो वन इधर जाएगा टू। अच्छा यहाँ पे आया जीरो, ये वाला, तो triple four into five, five करने से काम बनेगा क्या? Five into four twenty, five into four twenty, five into four, अरे वाह, फाइव टाइम से ये पूरा आ गया, या रिमाइंडर जीरो आया, ये जीरो ऊपर लग जाएगा तो double two five zero, double two five zero. तो आंसर आ गया हमारा, आंसर आ गया double two five zero equal to P. तो सबसे पहली चीज जो हमें निकालनी थी वो आ गई, सबसे पहली चीज जो हमें निकालनी थी वो चीज आ गई। हमें सबसे पहले निकालना था, क्या निकालना था सबसे पहले? मंथली इंस्टॉलमेंट आ चुका है। अब हमें निकालना है amount of maturity, maturity value निकालनी है, मैच्योरिटी वैल्यू निकालनी है। तो मैच्योरिटी वैल्यू का फॉर्मूला होता है P into N plus P into N into N plus one upon two into twelve into R upon hundred, ये होता है। ठीक है, चलिए वैल्यू पुट करते हैं। P into N, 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 हाँ पी तो सर ये रहा ना, double two five zero into N thirty six, double two five zero into N thirty six into thirty seven upon two into twelve twenty four into R by hundred. चलो सर कैंसिल करते जाओ जो जो हो रहा है, ठीक है करते हैं। एक जीरो से सर ये वाला एक जीरो गया, सर आर ना रखोगे क्या? कोई तकलीफ है आर से? नहीं यार भूल गए, आर रखना भूल गए, आर कहाँ था? एट परसेंट। चलो वापस से ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व की टेबल में आता है टू टाइम्स, थर्टी सिक्स ट्वेल्व की टेबल में आता है थ्री टाइम्स। अच्छा सर इस टू को उड़ा दो एट से फोर। अच्छा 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 अच्छा, इसके बाद सर टेन जो है फाइव की टेबल टू टाइम्स आता है और टू ट्वेंटी फाइव फाइव की टेबल में आता है सर फोर्टी फाइव टाइम्स। अच्छा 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 सर ये जो टू है ऊपर फोर को टू टाइम्स काट देगा, सही है, नीचे सब खत्म, नीचे सब खत्म हो चुका है। तो आंसर में बचा है two two five zero into thirty six, two two five zero into thirty six, zero six five thirty six two twelve fifteen, six two twelve thirteen और zero fifteen one, three into two six, तो यहाँ seven, three into two six, zero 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 one eleven eight, eighty one और ट्रिपल जीरो, एट्टी वन और ट्रिपल जीरो, एट्टी वन और ट्रिपल जीरो, एट्टी वन और ट्रिपल जीरो, तो एट्टी वन ट्रिपल जीरो आ रहा है प्लस, यहाँ नीचे कुछ नहीं बचा था, यहाँ ऊपर क्या बचा हुआ है, टू इंटू थ्री बचा है six, six into forty five, ninety one eighty two seventy, twenty, two seventy into thirty seven, तो two seventy into thirty seven, तो seven into zero is zero, forty nine, seven into two is fourteen, eighteen, three into zero is zero, three into seven is twenty one, two carry, three into two is six, eight, zero nine nine nine, triple nine zero, triple nine zero. चलो प्लस मारते हैं इनको, तो शायद अपना आंसर आ चुका है। लास्ट का जीरो, ये zero, zero, nine and plus zero is nine, nine plus zero is nine, nine plus one zero, one carry तो nine, nine zero double nine zero ही हमारा मैच्योरिटी वैल्यू है। ठीक है, तो इसे आप कर सकते हैं पॉज। और अगर आपको ये वीडियो लगा हो कि हमें अब सारे क्वेश्चन बन रहे हैं किताब के, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आगे के जितने भी वीडियोस हैं आप वो मिस न कर पाएँ। और अपने क्लास में सबको शेयर जरूर कर देना, क्योंकि ICSE की वीडियो आपको ऐसे बहुत कम ही मिलेंगे यूट्यूब में, ये भी आप जानते हैं, क्योंकि यूट्यूब पूरा सीबीएसई से और स्टेट बोर्ड से भरा हुआ है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।